रूही की नौकरानी वाली सच्चाई अग्नि के सामने आ गई। अब अग्नि से पहले रूही ला देगी उसके और गुरु माँ की सच्चाई। दोस्तों, मन सुंदर टीवी सीरियल में एक बहुत धमाकेदार सीन आ चुका है। चकोरी वाले कपड़े रूही के बेड के नीचे होने के कारण अग्नि जान जाती हैं कि रूही इतने दिनों से चकोरी बनकर घर की जासूसी कर रही थी। तभी वो अब रूही के बारे असल सच्चाई घर वालों के सामने लाने ही वाली होती है। तभी रूही ही इतने दिनों से अपने मन में रखी सच्चाई को उससे पहले ही खोल देती है। दोस्तों, रूही और अग्नि दोनों की कुछ ऐसी असलियत है जो परिवार से छिपी हुई हैं, लेकिन दोनों की सच्चाई में ज़मीन आसमान का अंतर है। दोस्तों, रूही अपने परिवार ककी भलाई के लिए चकोरी बनकर आई होती हैं ताकि असल सच्चाई का पता चल सके। लेकिन अग्नि अपने परिवार के ही दुश्मन से मिली हुई है। ज़रूरत पड़ने पर वो किसी पर हमला भी कर सकती है। वो परिवार को अपना नहीं समझती, केवल नाहर के लिए वो किसी भी हद तक गिर सकती है। यहाँ तक कि खुद नाहर को भी वो नशे की गोली अपने फ़ायदे के लिए खिला दी होती है। सब कुछ आज अग्नि के बारे में रूही ने काला चिट्ठा सबके सामने खोलकर रख दी होती है। दोस्तों, अग्नि का मुंह आज पूरी तरह काला पड़ चुका है। उसे अपनी सफाई देने का कोई मौका ही रूही ने नहीं छोड़ा है। दोस्तों, अब अग्नि का साथ बड़ी दादी भी नहीं देने वाली, क्योंकि उनसे भी वो गुरु माँ की सच्चाई छिपा कर रखी होती है। कल तक रूही से नफरत करने वाली सोनी आज अग्नि को धक्के मारकर घर से बाहर करने वाली है। दोस्तों, नाहर भी अब अग्नि से नफरत करने लगा है। उसकी असलियत जान वो उसे देखना तक नहीं चाहता है। दोस्तों, इतने दिनों से अपनी सच्चाई छिपाकर घर में सबके पीठ पीछे चाल चलने वाली अग्नि की सच्चाई आज बाहर आ चुकी है। दोस्तों, इस अग्नि के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट में लिखें। धन्यवाद।